आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने फ़ोन की सेटिंग्स से App Lock कैसे करें या फिर अपने फ़ोन की सेटिंग्स से App Lock कैसे लगाएं। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए। नीचे आने के बाद ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद नीचे ऐप लॉक आएगा, इस पर क्लिक करिए। और यहाँ पे अगर आपको ये App Lock नहीं मिलेगा इस तरीके से, तो अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद ऊपर आएगा सर्च सेटिंग्स, तो इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद टाइप करिए app lock, A double P space L O C K. App lock type करने के बाद ऊपर आपकी सेटिंग में सर्च करने पर आ रहा है ऐप लॉक, तो ऐप लॉक पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे नीचे टर्न ऑन आएगा, इस पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे ऐप लॉक सेट करने के लिए या फिर ऐप लॉक लगाने के लिए एक पासवर्ड बनाइए, यानी कि लॉक सेट करिए। तो अगर आप पिन पासवर्ड लगाएंगे तो नीचे चेंज पासवर्ड आएगा, इस पे क्लिक करिए। अगर आप पिन लॉक लगाएंगे तो पिन सेलेक्ट करिए, पासवर्ड लगाएंगे तो पासवर्ड सेलेक्ट करिए। हम लगाएंगे पैटर्न, तो पैटर्न ऑलरेडी सेलेक्ट होता है। तो अब हम एक नया पैटर्न ड्रॉ करेंगे अपने ऐप लॉक को लगाने के लिए। पैटर्न ड्रॉ करने के बाद उस पैटर्न को या फिर उस लॉक को फिर से एंटर करिए कंफर्म करने के लिए। कंफर्म करने के बाद नीचे नेक्स्ट आएगा, इस पर क्लिक करिए। अब not now आएगा, इस पर क्लिक करिए। दो से तीन सेकंड वेट करने के बाद फिर से नीचे not now पे क्लिक करिए। अब आपके फ़ोन के ये जो कुछ ऐप्स आ रहे हैं, इन एप्लीकेशन में लॉक लगाना है तो यूज़ ऐप लॉक पे क्लिक करिए। अगर नहीं लगाना है तो इस तरीके से अनसेलेक्ट करिए और उसके बाद यूज़ ऐप लॉक पे क्लिक करिए। और अगर आपके फ़ोन में फिंगर सेंसर है तो फिंगरप्रिंट ऐप लॉक में लगाने के लिए सेंसर पे अपना फिंगर लगाकर कंफर्म करिए, वेरीफाई करिए। अब यहाँ पे आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं, तो जिस एप्लीकेशन में लॉक लगाना है उस एप्लीकेशन के सामने ये जो ऑन करने के लिए बटन आएगा, इसे चालू करिए कुछ इस तरीके से। तो जैसे कि हमने व्हाट्सएप में लॉक लगाया है और गैलरी में लगाएंगे। और अगर कोई ऐसा ऐप है जिससे कि आपको नोटिफिकेशन आते हैं तो उसका नोटिफिकेशन कंटेंट हाइड करने के लिए ऊपर ये जो सेटिंग्स आएगा इस पर क्लिक करिए।
हाइड नोटिफिकेशन कंटेंट आएगा, इस पर क्लिक करिए और हाइड करने के लिए यहाँ से इसे चालू करिए। और अब आपके एप्लीकेशन में लॉक लग गया है, तो चेक करिए। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं व्हाट्सएप में लॉक सेट हो गया है और गैलरी में भी लॉक लग गया है। तो इस तरीके से बिना किसी ऐप के अपने फ़ोन की सेटिंग में लॉक लगाएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।